दोस्तों आप देख रहे हैं sundar bihar. देखिए ये फिशिंग का पुराना तरीका है, लेकिन ये बहुत कामयाब है। अभी आप यहाँ पे देखिए दो लोकेशन दिखाई दे रहा है। एक ये जाली है, जाली के पीछे एक ग्रीन कलर का जाल लगा है और सामने एक पतला सा नाली जैसा बनाया गया है और वो भी आगे जाकर के मछली फंसाने का जगह है। तो जहाँ पानी का धार तेज़ होता है, मतलब ज़्यादा तेज़ नहीं, पतला नाला के जैसा होता है, वहाँ पर आप इस तरीक़ा से मछली पकड़ सकते हैं। एक जाली जैसा होता है, जाली से आप उसको घेर करके क्या करेंगे, घेरने के बाद से जो देखिए फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे क्या करेंगे, ये रास्ता बंद करेंगे जाली से और उसके बाद से एक किनारे से पतला नाला निकालेंगे। नाला निकाल करके आगर आगे जा कर के आप उसको जाली लगा करके बॉक्स बनाइएगा, ताकि ये पानी का जो आगे से धार जा रहा है, जहाँ एरो दिखाई दे रहा है, तो देखिए इस बॉक्स से होते हुए जाल के अंदर जो बैग जैसा बना है उसमें मछली जमा हो जाएगी। ये है, यहाँ भी ऐसे ही हो रहा है। अब क्या होता है, जब ये रास्ता बंद होता है और पानी का बहाव आगे जाता है तो मछली उधर से आती है। जब उनका रास्ता बंद होता है तो क्या करती है मछली, तो देखिए यहाँ पे फिर से देखिए, ये जो हमने बीच में घेरा है इसको और यहाँ ग्रीन कलर का जो जाली लगाया है, इसके अंदर हमने घास डाला है। मछली पानी के बहाव की तरफ आगे बढ़ती है, जब उसको रास्ता बंद मिलता है तो वो उछल करके ऊपर से जाने की कोशिश करती है और इसमें वो कामयाब नहीं होने की वजह से उस जाली के अंदर गिर जाती है। और क्या होता है, आसानी से हम मछली का शिकार कर सकते हैं। और अगर जाली के दूसरी तरफ है तो वो पतला नाले हो, नाला से होते हुए इस बॉक्स में से होते हुए ये जाल का जो बैग बना है इसके अंदर आकर के मछली घेर ली जाती है। इसका एक और उदाहरण मैं देता हूँ, आप देखिए एक और जगह मैं लोकेशन दिखा रहा हूँ, यहाँ भी ऐसे ही हुआ है। देखिए यहाँ जो ये कपड़ा दिखाई दे रहा है इसके नीचे बॉक्स लगा है। मछली को आने जाने में इधर से रास्ता तो नहीं मिलेगा, लेकिन इस बॉक्स के अंदर अगर घुस जाएगी मछली तो घेर जाएगी, घिर जाएगी और आसानी से उससे निकल नहीं पाएगी। और कोई मछली अगर नहीं जाना चाहती है, उछल करके जाना चाहती है, तो फिर ये घास जो हमने डाला है कपड़ा के अंदर, उसके अंदर उलझ जाएगी और मछली उसके अंदर रह जाएगी। तो दोस्तों दोस्तों ये बहुत बेहतरीन तरीका है। आपको हो सकता है कि पता हो, अगर नहीं पता है तो आप, आप भी इस तरीक़ा से शिकार कर सकते हैं। आपको ये करना है कि जब जहाँ पानी का बहाव है वहाँ एक जाली लगा दीजिए ताकि पानी रुके नहीं, पानी का बहाव चलता रहे। तो दूसरे तरफ से जिधर से धार पानी का आगे बढ़ रहा है उधर से मछली वापस आती है और जिधर से धार जा रहा है उधर से भी जाती है। जब उनको रास्ता बंद मिलता है तो वो उछलती हैं। उछलने के बाद से आप यहाँ देखें सामने, ये देखिए जो हमने कपड़ा का जाली लगाया है, इसके अंदर क्या होगा कि मछली उछलेगी और घास के अंदर उलझ करके रुक जाएगी। और 10 मिनट पर, 15 मिनट पर, आधा घंटा पर आप इसको चेक करेंगे, चेक करके मछली खाली करके ले जा सकते हैं। अगर पानी का बहाव तेज़ है, मछली ज़्यादा उछल रही है, तो आप वहाँ थोड़ा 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 देर पर इस मछली को पकड़ सकते हैं। लेकिन अगर बड़ी मछली उछल रही है तो आपको बड़ा जाल दूर तक लगाना चाहिए और घास भी ज़्यादा देना चाहिए ताकि मछली का शिकार आप आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बेहतर तरीका है, आप भी इसे ट्राई कीजिए और बिना ज़्यादा मेहनत किए हुए आसानी से आप इस तरीक़े से शिकार कर सकते हैं। बस आप एक बार इसको बनाएंगे, बनाने के बाद से आसानी से आप घर जा सकते हैं और जब मछली बहुत ज़्यादा इसमें जमा हो जाए तो आप वापस आ लेंगे, आ करके ले लेंगे। इसमें एक और फ़ायदा होता है घास रखने के लिए कि अगर घास रखेंगे तो मछली अंदर छिप जाएगी और चिड़िया जो जैसे बगुला हो गया या दूसरी चिड़िया हो गई आपका या कौवा हो गया, मछली का नुकसान नहीं करेगा और आसानी से आपका मछली जाल के अंदर पड़ा रहेगा और बेहतर तरीक़ा से आप पकड़ के ले जा सकते हैं। हाँ, अगर आदमी कोई उठा के ले जा रहा है तो उसकी गारंटी नहीं है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो से अगर फ़ायदा पहुंचता है तो हमारे channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके दोस्तों, धन्यवाद, thank you.